नमस्कार साथियों, निर्माण क्लासेज अयोध्या में आपका हार्दिक स्वागत है। आज current affairs के नए इशू में हम लोग साथ में हैं, कुछ बहुत इंपॉर्टेंट प्रश्नों के साथ। आगामी भविष्य में लंबे समय तक ये प्रश्न आते रहेंगे आपको। जैसे current affairs में मैंने आप लोगों को पहले ही बताया है कि कुछ ऐसे प्रश्न होते हैं जो कुछ माह तक आते हैं, अगर उसके बीच उस ड्यूरेशन में आपके कोई भी पेपर होता है। कुछ ऐसे प्रश्न पत्र, ऐसे आपके टॉपिक्स होते हैं जो साल भर डेढ़ साल तक आते हैं। कुछ ऐसे टॉपिक होते हैं जो बहुत लंबे समय तक आते रहते हैं। तो आज कुछ प्रश्न उसी कैटेगरी के हैं, तो देखते हैं क्या-क्या है। ये तो छोटे समय तक के हैं, लेकिन ये लंबे समय तक आ सकता है। ऐसा आप लोग भी विश्लेषण करते रहा करिए कि किस टॉपिक से कितने समय तक क्या आने की संभावना है। ठीक है, अब यहाँ देखते हैं, कुछ सरल भी हैं, कुछ कठिन भी हैं। कठिन नहीं कह सकते हैं, पढ़ लिए तो कठिन कहाँ रह गया। वीवीएस लक्ष्मण जी प्रसिद्ध भारत के क्रिकेटर हैं, इनके बारे में ये परिचय के मोहताज नहीं है, आप जानते हैं। ये एनसीए राष्ट्रीय क्रिकेट अकादमी जो है उसके नए अध्यक्ष बनाए गए हैं। तो जब तक रहेंगे तब तक कभी भी आ सकते हैं, ठीक है, ध्यान रखे रहिएगा। इनसे पहले राहुल द्रविड़ जी थे, जो इस समय जो सीनियर टीम है उसके मुख्य प्रशिक्षक नियुक्त किए गए हैं। ठीक है, तो ये कोच बन गए हैं, प्रमुख कोच बन गए हैं सीनियर टीम के। तो पद खाली था, एनसीए के नए अध्यक्ष कुंबले जी को बना दिया गया। दूसरे हैं एजाज अहमद जी, चर्चा में रहे हैं, न्यूजीलैंड के हैं। एजाज अहमद कहाँ के हैं? न्यूजीलैंड के हैं। इन्होंने किसी टेस्ट में, टेस्ट मैच आप जानते हैं 5 दिवसीय मैच होता है, दो पारियां, दोनों पक्ष दो दो पारियां खेलती हैं, 4 पारियां होती हैं। तो इन्होंने अपने विरोधी की पहली पारी में सभी 10 विकेट ले लिए। ठीक है, सभी के सभी, मतलब पूरे टेस्ट मैच में 10 विकेट नहीं, एक पारी के दसों विकेट को इन्होंने ले लिया। इसके अलावा कोई गेंदबाज नहीं पाया था। और इन्होंने हाल फिलहाल में ये कारनामा किया है, तीसरे गेंदबाज बन गए। इससे पहले दो लोगों ने और कर रखा है। तो वो दो लोग कौन हैं? जिम लेकर हैं इंग्लैंड के, जिन्होंने बहुत पहले 1956 में ये कारनामा किया था। और आपको याद होगा अनिल कुंबले जी हैं इंडिया के, जिन्होंने 1999 में ये कारनामा किया था। तो अब आप ये समझिए कि एजाज अहमद जी तो करंट के हिसाब से चर्चा में ही हैं, लेकिन अनिल कुंबले जी भारत के होने की वजह से विशेष चर्चा में रहते हैं। तो इनका नाम भी याद रखे रहिएगा, कम से कम ईयर याद रखे रहिएगा 1999 में। ठीक है, तो ये आपके लिए आने वाले भविष्य के प्रश्नों में मोस्ट इम्पॉर्टेंट है। ठीक है, आज कुछ दिवसों के बारे में पढ़ते हैं। नवंबर माह में बहुत से दिवस मनाए जाते हैं। बहुत से याद करने की जगह हम लोगों ने कुछ ऐसे दिवसों को लिया है जो सामान्य तौर पर कई बार पूछे गए हैं और पूछे जाने की संभावना बहुत ज़्यादा है। बाकी तो आप जानते हैं एक ही दिवस में कई कई दिवस, एक ही डेट में कई कई दिवस मनाए जाते हैं, तो थोड़ा सा आपको ध्यान रखते हुए चलना है। तो क्या ध्यान रखते हुए, कौन सी इंपॉर्टेंट है, क्यों इंपॉर्टेंट है, ये सोच के पढ़ेंगे, याद भी रह जाएगा। 9 नवंबर राष्ट्रीय विधिक साक्षरता दिवस। आप जानते हैं लीगल जानकारियाँ बहुत कम हैं हमारे इस चैनल पे, आप जानते हैं, चाहे वो प्रश्नों के दृष्टिकोण से बात हो या लीगल जानकारी के लिए कि लोगों को भी जानकारी होनी चाहिए, विधि की समझ होनी चाहिए, वो लोग, सामान्य लोग भी चैनल को देख सकते हैं और तमाम ऐसी जानकारियाँ उपलब्ध हैं। कोई केसला के माध्यम से, कोई दृष्टांतों के माध्यम से जो व्यवहारिक जीवन में होते हैं, साथ ही साथ प्रश्न पत्र में भी आते हैं। तो ऐसी तमाम चीज़ों को ध्यान में रखते हुए चैनल में बहुत से वीडियो अपलोड है, संविधान से संबंधित अपलोड है। संविधान तो जानना बहुत ही ज़रूरी होता है, ठीक है। विधिक साक्षरता दिवस। 10 नवंबर <coughs> विश्व विज्ञान दिवस है, लेकिन इसके साथ एक टैग लगा है, शांति एवं विकास हेतु। विज्ञान बड़ा खतरनाक है। आज विज्ञान का परिणाम रसिया यूक्रेन भी आप देख रहे हैं, भय का साया मंडरा रहा है कि कहीं परमाणु युद्ध ना हो जाए। विज्ञान की देन है। प्रथम द्वितीय विश्व युद्धों को आपने देखा, विज्ञान की देन थे। तो तमाम बातों को देखते हुए विज्ञान दिवस तो मनाना है, लेकिन किस पर्पज से मनाना है? शांति और विकास के लिए विज्ञान। परमाणु का उपयोग परमाणु एनर्जी के लिए करिए, बम के लिए मत करिए, ठीक है। 11 नवंबर राष्ट्रीय शिक्षा दिवस। आप जानते हैं हमारे पहले शिक्षा मंत्री हुए थे मौलाना अबुल कलाम जी, उन्हीं के जन्म दिवस के अवसर पर राष्ट्रीय शिक्षा दिवस मनाया जाता है। 11 नवंबर को मनाया जाता है। इस बात को आप ध्यान रखे रहिएगा, ठीक है। ये प्रथम एजुकेशन मिनिस्टर थे और 2008 से मनाया जाना प्रारंभ हुआ है राष्ट्रीय शिक्षा दिवस के रूप में। फिर 14 नवंबर बाल दिवस है। बाल दिवस के बारे में भी आप जानते हैं, पंडित जवाहरलाल नेहरू का बर्थडे है। उनका बच्चों से बहुत लगाव होने की वजह से उनके जन्म दिवस को हम भारत में बाल दिवस के रूप में मनाते हैं। इस बात को भी ध्यान रखे रहिएगा। ये आज़ाद जी का है जन्म दिवस, ये नेहरू जी का है। ये दोनों बात याद रखे रहिएगा। 11 नवंबर, 14 नवंबर तो आपको याद रहेगा। दोनों लोग समकालीन थे, सहयोगी थे। एक लोग प्राइम मिनिस्टर थे तो एक लोग जो है शिक्षा मंत्री थे, प्रथम स्वतंत्रता आंदोलन में भी सहयोगी थे, इसलिए दोनों लोग इम्पोर्टेंट हैं, आप जानते हैं। 14 नवंबर को ही विश्व मधुमेह दिवस मनाया जाता है। मधुमेह यानी शुगर की बीमारी आप जान रहे हैं बड़ी कॉमन होती चली जा रही है।
खान पियन का जो हमारा व्यवहार है, जो हमारी दिनचर्या है, तमाम ऐसे कारण हैं जिनकी वजह से बहुत से लोग मधुमेह की बीमारी से ग्रसित हो जा रहे हैं और जीवन पर्यंत परेशान रह रहे हैं। जागरूकता फैलाने के उद्देश्य से 14 नवंबर को मधुमेह दिवस भी मनाया जाता है। 15 नवंबर जनजातीय गौरव दिवस, ये एक स्पेशल आपका क्वेश्चन है जो कि 2021 से ही, यानी कि पिछले वर्ष 2021 से ही मनाया जाना प्रारंभ हुआ है। अब बात आई जनजातियों में कौन बहुत गौरवपूर्ण है, तो आप जानते हैं बिरसा मुंडा जी। झारखंड में बहुत से आदिवासी समूह इन्हें भगवान का भी दर्जा देते हैं, भगवान बिरसा मुंडा भी बोलते हैं। तो बिरसा मुंडा जी आप जानते हैं अंग्रेजों से संघर्ष में जनजातियों में सर्वोच्च पर्सनालिटी के रूप में जाने जाते हैं, स्वतंत्रता सेनानी के रूप में जाने जाते हैं। उनका जन्म दिवस 15 नवंबर को है और इन्हीं के सम्मान में बिरसा मुंडा दिवस के साथ जनजातीय गौरव दिवस मनाया जाने लगा है। और पिछले ही वर्ष यानी 2021 से ही पहला अभी मनाया गया है, हम लोग अभी 22 में एंट्री किए हैं और अब ये हमेशा मनाया ही जाता रहेगा, भारत सरकार ने इसकी घोषणा की है। साथ ही साथ भगवान बिरसा मुंडा की स्मृति उद्यान, ठीक है, और संग्रहालय, इनका संग्रहालय भी बना है रांची में। यह भी याद रखे रहिएगा कि भगवान बिरसा मुंडा स्मृति एवं स्वतंत्रता सेनानी संग्रहालय कहाँ पर है, रांची में है। यह भी आपका प्रश्न है, यह भी आपका प्रश्न है। यह आप मोस्ट इंपॉर्टेंट में रखिए, 100% श्योर है, पूछा ही जाना है और पूछा ही जाना है तो गलती नहीं होनी चाहिए। 16 नवंबर को अंतर्राष्ट्रीय सहिष्णुता दिवस, इंटरनेशनल डे फॉर टॉलरेंस मनाया जा रहा है। सहिष्णुता की दुनिया में क्या कमी होती जा रही है वो आप समझ रहे हैं। कहीं पर भी कभी भी कोई भी बर्दाश्त नहीं कर रहा है। सहिष्णुता मतलब सहन करना, एक दूसरे की बातों को सहन करना ताकि सामंजस्य शांति बनी रहे। लेकिन आप देख रहे हैं राह चलते लोग लड़ाई झगड़ा कर रहे हैं, तमाम तरीके से तमाम मुद्दों पे असहिष्णुता फैल जाती है, हिंसा फैल जाती है। ये विश्व की बहुत बड़ी समस्याओं में है, आंतरिक समस्याओं में है। इस बात को आपको ध्यान रखना है और लोगों में सहन शक्ति बढ़े, इसके लिए जागरूकता अभियान के रूप में इंटरनेशनल डे फॉर टॉलरेंस मनाया जा रहा है 16 नवंबर को, इस बात को ध्यान रखे रहिएगा। 19 नवंबर को अंतर्राष्ट्रीय पुरुष दिवस मनाया जा रहा है। आप जानते हैं महिला दिवस तो 8 मार्च को मनाया ही जा रहा था, पुरुषों के लिए भी तो इम्पॉर्टेंट रहेगा ही रहेगा। 19 नवंबर अंतर्राष्ट्रीय पुरुष दिवस है, मेल्स के लिए, पुरुषों के लिए ये दिवस मनाया जाता है। 19 नवंबर को ही विश्व शौचालय दिवस भी मनाया जाता है। और शौचालय का क्या योगदान है स्वास्थ्य से लेकर के पर्यावरण तक, बात को समझिएगा, स्वास्थ्य से लेकर के पर्यावरण तक जागरूकता की जरूरत है शौचालय के रूप में कि शौचालय कितना अनिवार्य है हमारे जीवन के लिए, तो उस जागरूकता के लिए विश्व शौचालय दिवस मनाया जा रहा है। ठीक है, भारत भी लगभग खुले में शौच से मुक्त हो चुका है और शौचालयों का पर्याप्त निर्माण हो चुका है। ठीक है, तो भारत भी अपना टारगेट पूरा ही कर रहा है। 25 नवंबर को महिलाओं के विरुद्ध हिंसा के मामले में रोक हेतु अंतर्राष्ट्रीय दिवस मनाया जा रहा है। तो महिलाओं के प्रति हिंसा भी बहुत गंभीर समस्या है। ठीक है, महिलाओं के प्रति हिंसा भी बहुत ही गंभीर समस्या है। इसके लिए, इसके लिए लोगों को जागरूक करने के लिए कि इसके विरुद्ध जागरूक करने के लिए कि हिंसा अच्छा नहीं है, महिलाओं को आप कमज़ोर मत समझिए, उन्हें भी समान अधिकार का अवसर प्राप्त है, वो भी समान स्थिति में हैं, तो उनके प्रति हिंसा को अवॉइड किया जाना चाहिए। ठीक है, महिलाओं को स्पेशली महिला होने के नाते हिंसा से न पीड़ित होना पड़े। 25 नवंबर को इसका जागरूकता अभियान मनाया जाता है। 26 नवंबर बहुत बार प्रश्न आ चुका है, <coughs> संविधान दिवस और विधि दिवस के रूप में। ठीक है, भारत इसे संविधान दिवस के रूप में मना रहा है और राष्ट्रीय विधि दिवस के रूप में भी मनाया जाता है। ठीक है, राष्ट्रीय विधि दिवस के रूप में भी मनाया जाता है। विधि दिवस कहने का मतलब है, जैसे विधिक साक्षरता की 9 नवंबर को बात हुई थी, 26 नवंबर को विधि दिवस, क्योंकि विधि का शासन जो हमारा लागू हुआ था, अंगीकृत, अधिनियमित और आत्मार्पित हुआ था, वो 26 नवंबर 1949 को हुआ था। 26 नवंबर 1949 को हुआ था। उसी की स्मृति में, संविधान रूपी मूल विधि मिलने की स्मृति में संविधान एवं विधि दिवस मनाया जाता है। लगातार पूछ रहा है, फिर पूछेगा, और ये मैं भी जानता हूँ, ये आप भी जानते हैं। ठीक है, ये कुछ नवंबर के मोस्ट इंपॉर्टेंट दिवस थे, तारीखें थीं और क्या मनाया जाता है, किस पर्पस से मनाया जाता है, थोड़ा बहुत हम लोगों ने चर्चा कर ली। इन बातों पे आप लोग ध्यान रखे रहिएगा ताकि कोई समस्या ना होने पाए। ठीक है, ये सभी लगभग पूछे हुए हैं और फिर पूछे जाएंगे, लगातार पूछे जाते हैं। ठीक है, तो हर महीने बारहों महीने के तमाम दिवसों को पढ़ना है, धीरे-धीरे हम लोग पढ़ते रहेंगे, लेकिन सब की तरह आप लोग एक तारीख से लेकर के इकतीस तारीख तक की लिस्ट मत बनाइए। जो प्रश्न आते हैं जिनमें संभावनाएं ज़्यादा हैं उनको चुनिए। मान लीजिए इनसे अलग भी आता है, कोई समस्या नहीं, एक आध छूट जाएगा। अब ये भी आए जो इतने इंपॉर्टेंट हैं, ये भी गलत हो जाए तो समस्या जरूर क्रिएट हो जाएगी। ठीक है, ये अगर सही है तो आप 90% यही सब क्वेश्चन आते हैं, आप 90% की स्थिति में हैं, पता चला 10% पकड़ने के चक्कर में 1% भी आपका नहीं बचा। तो ये बात ध्यान रखे रहिएगा। अगले प्रश्नों में चलते हैं। कुछ सैन्य अभ्यास हमारे हुए हैं कुछ दिनों पहले, उनके बारे में हम देख लेते हैं कौन-कौन से हैं और किनके बीच हुए हैं, क्योंकि सैन्य अभ्यास से भी आप जानते हैं लगातार आपका प्रश्न आता रहता है। तो पहला सैन्य अभ्यास है एक्स शक्ति। यह द्विवार्षिक सैन्य अभ्यास है, थल सेना का है, भारत और फ्रांस का है। ठीक है, फ्रीजस फ्रांस में हुआ है। एक्स शक्ति भारत और फ्रांस का द्विवार्षिक थल सेना का सैन्य अभ्यास है जो कि फ्रीजस फ्रांस में हुआ है, लेकिन फ्रांस के साथ नौसेना और वायुसेना का भी सैन्य अभ्यास होता है। तो नौ सेना वरुण, वरुण माने जल के देवता, गरुड़ माने वायु के देवता, तो वरुण नौसेना, गरुड़ वायुसेना से रिलेटेड है। इस बात को याद रखे रहिएगा कि भारत और फ्रांस के बीच द्विपक्षीय सैन्य अभ्यास थल सेना, जल सेना, वायुसेना तीनों का होता है। एक्स शक्ति वरुण और गरुड़ के रूप में द्विवार्षिक सैन्य अभ्यास हैं, एक एक करके होते रहते हैं। इस पर ध्यान रखेंगे तो सभी आए हुए हैं, फिर से आएगा। दोस्ती त्रिपक्षीय है, तो पहला दोस्त तो पड़ोसी ही होता है, तो मालदीव और श्रीलंका पड़ोसी हैं, इन्हीं के साथ मिलकर के भारत यह द्विवार्षिक सैन्य अभ्यास करता है। ठीक है, द्विवार्षिक सैन्य अभ्यास करता है। तो साउथ वाले पड़ोसी तो अच्छे पड़ोसी हैं, नॉर्थ वालों में थोड़ी समस्या है, चाहे वो पाकिस्तान हो चाहे चाइना हो, तो उनके साथ संयुक्त सैन्य अभ्यास भी नहीं होता है। ठीक है, तो दोस्ती मालदीव और श्रीलंका से है, आप भी जानते हैं, दोस्ती नाम से सैन्य अभ्यास भी हो रहा है। त्रिपक्षीय है, यानी भारत के साथ मालदीव और श्रीलंका भी रहते हैं। दक्षिण शक्ति, अब भारत में दक्षिण में बड़ी शक्ति है, तो तीनों सेनाओं की, ठीक है, ये सैन्य अभ्यास है, यानी कि भारत की ही तीनों सेनाएं, थल सेना, जल सेना, वायु सेना मिलकर के ये सैन्य अभ्यास करती हैं ताकि आपसी सामंजस्य बना रहे, हर चीज एक दूसरे को समझ सकें, आवश्यकता पड़ने पर तीनों सेनाएं एक दूसरे की सहयोगी बन सकें। दक्षिण शक्ति अभ्यास भारत की सेनाएं करती हैं। ये इस बार कच्छ का रण से लेकर के थार मरुस्थल तक हुआ। तो कच्छ का रण आप जानते हैं गुजरात में समुद्र के किनारे का एरिया है, वहां से लेकर के थार मरुस्थल तक हुआ। थार मरुस्थल राजस्थान में है, यह बात भी आप जानते हैं। तो कच्छ का रण से लेकर के थार मरुस्थल तक हुआ, इस बात को आप ध्यान रखे रहिएगा। अभ्यास दक्षिण शक्ति भारत की तीनों सेनाओं से संबंधित है। फिर अगला है मालाबार 2021। मालाबार भी हुआ। मालाबार आपका इधर बीच लगातार प्रश्न पूछ रहा है, इसलिए बहुत ध्यान से इसको जाने रहिएगा। मालाबार तट भी आप जानते हैं भारत में है, ठीक है। कोंकण तट, मालाबार तट, कोरामंडल तट, तमाम तटों को भी हमें पढ़ना है। तो मालाबार तट केरल के आसपास के तट को कहा जाता है, ठीक है। यह क्वाड ग्रुप का होता है। पहले भारत और यूएसए का होता था, अब ये क्वाड ग्रुप इसमें भाग लेता है। क्वाड यानी कि चार देश मिलकर के भाग लेते हैं। और क्वाड समूह के सदस्य कौन हैं? भारत, यूएसए, जापान और ऑस्ट्रेलिया, जिसका चीन बहुत विरोध करता। बात आई कि लगातार क्यों आ रहा है, यह भी जानिए। इसका चीन लगातार विरोध करता रहता है, इस क्वाड ग्रुप का विरोध दर्ज कराता है। उसे लगता है कि हमको दबाव बनाने की ये जो है प्लेटफॉर्म रचा जा रहा है, वो विरोध भी करता है, लेकिन विरोध करने दीजिए, इनका शांतिपूर्ण उद्देश्य है, ठीक है। एक सैन्य अभ्यास करना है संयुक्त रूप से। तो ये क्वाड ग्रुप का मालाबार पहले भारत यूएसए का था, अब क्वाड ग्रुप का है, इस बात को आप जाने रहिएगा, ठीक है। तो चीन के आप जान ही रहे हैं, उत्तर, उत्तर पूर्व में जापान आपका स्थित है, ठीक है, चारों ओर से, ठीक, प्रशांत महासागर के ये तीन देश हैं, ऑस्ट्रेलिया, जापान और यूएसए, और भारत इधर से आ जाता है, बाकी तो सब स्थल खंड वाले हैं, तो समझे रहिएगा, ठीक है। संयुक्त सैन्य अभ्यास है, ये दो चरणों में हुआ, प्रथम और द्वितीय। पहला चरण गुआम तट पर रहा, दूसरा चरण बंगाल की खाड़ी पर रहा। पहला चरण गुआम तट पर रहा, दूसरा चरण बंगाल की खाड़ी पर रहा, ठीक है। मेजबान दोनों का यूएसए रहा। बंगाल की खाड़ी से भारत ना समझिएगा, इस साल मेजबान दोनों चरणों में कौन रहा? यूएसए रहा, संयुक्त राज्य अमेरिका रहा। इस बात को ध्यान में रखिएगा, क्योंकि बंगाल की खाड़ी पढ़कर हम भारत लगा सकते हैं, इसलिए यह प्रश्न भी पूछा जा सकता है, तो थोड़ा सा ध्यान रखेंगे तो गलती होने की संभावना नहीं रहेगी, ठीक। इसके बाद ये मोस्ट इंपॉर्टेंट एक आपका क्वेश्चन है, इसे आपको बहुत ध्यान से जानना है, ठीक है। आप जानते हैं यूनेस्को की, ठीक है, यूनेस्को यानी कि United Nations Educational Scientific and Cultural Organisation, ठीक है, संयुक्त राष्ट्र की एक स्पेशल ऑर्गेनाइजेशन है जो शिक्षा, विज्ञान और संस्कृति को बढ़ावा देने के लिए है। इसकी सूचियां लगातार पूछती हैं, विरासत सूचियां बनाता है, ये हेरिटेज लिस्ट बनाता है। नेचुरल हो सकती हैं, आर्ट से रिलेटेड हो सकती हैं, कल्चर से रिलेटेड हो सकती हैं, बहुत तरीके की लिस्ट आती हैं। यह एक नई लिस्ट, आप इसे ध्यान से समझ लीजिए, मोस्ट इंपॉर्टेंट है। यह लिस्ट किससे संबंधित है? अमूर्त सांस्कृतिक विरासत सूची। कुछ चीजें मूर्त रूप में होती हैं, जैसे ताजमहल सांस्कृतिक विरासत सूची में शामिल है तो ये मूर्त रूप में है, ठीक है। लाल किला शामिल है, मूर्त रूप में है। खजुराहो के मंदिर शामिल है, मूर्त रूप में है। और कुछ अमूर्त होता है, कल्चर से जुड़ा हुआ होता है, एक्टिविटीज से जुड़ा हुआ होता है, सामने दिखता भी है और उसका मतलब भी बहुत बड़ा होता है। सांस्कृतिक अमूर्त सूची है ये, इस बात को जानिएगा, ये विरासत है हमारी। और इस विरासत में एक नई एंट्री हुई है जिसका नाम है दुर्गा पूजा। और आप जानते हैं कोलकाता की सबसे फेमस दुर्गा पूजा होती है। इसे विश्व के सबसे फेमस संरक्षित कल्चर में शामिल किया गया है, अमूर्त सांस्कृतिक विरासत सूची में शामिल किया गया है। लेकिन बात ये नहीं रुकी कि अभी ये नया शामिल हुआ है, नए पर चर्चा है, लेकिन साथ ही साथ भारत के और भी बहुत सी चीजें इस अमूर्त सांस्कृतिक विरासत सूची में शामिल हैं। तो वो कौन-कौन से हैं? ये इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टीज हैं, इंटेलेक्चुअल आपके कल्चर हैं, इस बात को आपको समझे रहना है। तो क्या-क्या शामिल हैं? रामलीला शामिल है। रामनगर वाराणसी आप जाएंगे तो वहाँ की रामलीला बड़ी फेमस है, ठीक है, बताने का तो उतना मौका है नहीं कि बताया जा सके। रामलीला शामिल है। योग तो आपको वैसे ही याद रहेगा, योग पूरे विश्व का योग गुरु भारत है, तो इतनी इंटेलेक्चुअल कल्चरल प्रॉपर्टी कैसे नहीं शामिल होगी। रामलीला हजारों साल से चली आ रही है, योग हजारों साल से चला आ रहा है। उसी तरीके से कुट्टीपत्तनम, ठीक है, कुट्टीपत्तम नृत्य केरल का है, ठीक है, केरल का है, कुट्टीपत्तम नृत्य केरल का है, यह शामिल है। रम्मन पूजा उत्तराखंड का है, यह शामिल है। छऊ नृत्य पूर्वी भारत का है, यह शामिल है, आदिवासियों द्वारा किया जाता है। कालबेलिया नृत्य, जब कालबेलिया नृत्य नया नया शामिल हुआ था सैकड़ों बार प्रश्न आया था, अभी भी आ जाता है। कालबेलिया जनजातीय समूह है राजस्थान में, उसी का ये परंपरागत गीत और नृत्य है, यह भी शामिल है। मेदयित्तु रंगमंच केरल का है, यह भी शामिल है, यानी केरल के दो हैं। कुट्टीपत्तनम नृत्य है, मेदयित्तु रंगमंच है, यानी कि रंगमंच कोई एक जगह का नहीं बल्कि इसका पूरा अपना कल्चर है केरल में, उसी हिसाब से मंचन होता है, वो भी शामिल है। बौद्ध जप चैंट्स कहते हैं, चैंटिंग लद्दाख में आपने मूवी वगैरह में देखा होगा, लद्दाख घूमने गए होंगे तो देखे होंगे कि एक सुर लय ताल में एक आध्यात्मिक अनुभव होता है बौद्ध लोगों के द्वारा शांतिपूर्वक मंत्रों का जाप करना, उसे भी शामिल किया गया है लद्दाख का। इसी तरह संकीर्तन है मणिपुर का, मणिपुर में संकीर्तन बहुत ही अच्छे ढंग से होता है, इसका एक पूरा मतलब आध्यात्मिक अनुभव होता है, इंटेलेक्चुअल हो गया, यह शामिल है। एक स्पेशल आर्ट शामिल है इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी के रूप में। पंजाब का एक विशेष वर्ग है जो पीतल और तांबे के बर्तनों को बनाता है, उस कला को भी शामिल किया गया है। साथ ही कुंभ मेला दुनिया का सबसे बड़ा मेला है, करोड़ों लोग हर वर्ष स्नान करते हैं, ध्यान करते हैं, इस मेले में आते हैं, जो कि चार स्थानों पर लगता है, प्रयागराज, हरिद्वार, उज्जैन और नासिक में। तो आप इसी से अंदाजा लगाइए कि दुनिया में इससे बड़ा कोई मेला ही नहीं है जहां पर करोड़ों लोग आते हों हर वर्ष। यह भी शामिल है। कैसे अमूर्त सांस्कृतिक विरासत की लिस्ट बनती है ये आपको अंदाजा लग रहा होगा, यानी कि दुर्गा पूजा से लेकर के कुंभ मेला तक की चीजें आपकी कहाँ शामिल है, यूनेस्को की अमूर्त सांस्कृतिक विरासत सूची में। ये कल्चर हैं जो कि भारत की पहचान बनाते हैं, पहचान बताते हैं। इनकी एंट्री हो चुकी है अमूर्त सांस्कृतिक विरासत सूची यूनेस्को में। तो ये आज आपके प्रश्न थे, ये आज आपके टॉपिक्स थे। आप देखिए कितने इंपॉर्टेंट टॉपिक्स थे, बात को समझ रहे हैं, कहीं से समस्या नहीं होगी। और क्यों मैं समझा रहा हूं कि यही आएगा, आप भी प्रश्नों को सॉल्व कर रहे हैं और आपको पता है खुद, बस आपको खुद पर विश्वास नहीं है, लेकिन आपको पता है कि यही आएगा। तो आपको जो पता है, मेरे कहने पे ना जाइए कि यही आएगा, लग रहा है यही ही आएगा, उस पर विश्वास करिए, निश्चित तौर पे आपको सफलता मिलेगी। आशा करता हूँ वीडियो पसंद आया होगा। पसंद आया हो तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन को दबाइए ताकि वीडियोज आपको जब भी अपलोड हो मिलते रहें, और साथ में आल भी दबा दीजिएगा। अन्य मैटर्स पे भी आपके पर डे वीडियो आते रहते हैं ताकि आप अपडेट रहें, कोई बात आपसे छूटने ना पाए, क्योंकि ये सभी वीडियोज आपके करियर के लिए हैं। आपका करियर बनाना है तो आपको लगातार अप टू डेट रहना रहेगा। करियर से समझौता करके चलेंगे तो जीवन में बहुत बड़ी बड़ी समस्याएं आपके समक्ष रहेंगी। अगले वीडियो तक आप इंतजार करिए थोड़ा सा, जल्द ही अपलोड होगा, ठीक है। ये करंट के वीडियो साप्ताहिक आपके चल ही रहे हैं दो वीडियोस, ठीक। आप लोगों के रिस्पांस से बहुत खुशी मिलती है, ठीक है। और भी लोगों तक पहुंचे ऐसा भी आप लोग शेयर करिए इसको, ठीक है। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, धन्यवाद।